देखो क्वेश्चन ये रहा, जो शास्त्रीय संगीत पर जो प्रसिद्धि रचना राधा गोविंद संगीत सार के रचयिता थे। आंसर करें आप सभी, आंसर करें। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए देव ऋषि भट्ट वज्रपाल। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ये रहा, जो हॉर्नबिल त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? हॉर्न जो बिल त्यौहार है वो कहाँ मनाया जाता है? आंसर करिए आप सभी। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी नागालैंड। दोस्तों आपको कमेंट करके बताना है नागालैंड के वर्तमान मुख्यमंत्री, वहाँ के राज्यपाल, नागालैंड की राजधानी, वर्तमान में नागालैंड के अंदर लोकसभा की सीटें, राज्यसभा की सीटें, विधानसभा की सीटें और वहाँ के नेशनल पार्क, नागालैंड की जो प्रमुख भाषा कौन सी है, ये सभी आपको कमेंट करके बताना है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो क्वेश्चन ये है, जो दक्षिणी गंगोत्री भारत के वैज्ञानिकों द्वारा स्थापित एक रिसर्च वेब स्टेशन है, ये कहाँ स्थित है? आपको बताना है जो दक्षिण गंगोत्री है वो कहाँ है। काफ़ी स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी आर्कटिका में, अंटार्कटिका के अंदर स्थित है। ये अंटार्कटिका के अंदर स्थित है। दक्षिणी जो गंगोत्री है ये भारत के जो वैज्ञानिकों द्वारा स्थापित एक रिसर्च वेब सेंटर है और ये अंटार्कटिका के अंदर स्थित है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ये रहा। देखो क्वेश्चन ये है, जो शांति स्वरूप भटनागर जो वार्षिक पुरस्कार किस क्षेत्र में उत्कृष्ट उपलब्धि के लिए दिया जाता है? जो शांति स्वरूप भटनागर जो वार्षिक पुरस्कार किस क्षेत्र की जो उत्कृष्ट उपलब्धियों के लिए दिया आ, के लिए दिया जाता है? आप आंसर करें। देखो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए वैज्ञानिक और तकनीकी के लिए दिया जाता है शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन अच्छा है, जो गांधी शांति पुरस्कार ये वार्षिक पुरस्कार किन्हें दिया जाता है? अगर आपको पता है तो आंसर करें। जो गांधी शांति पुरस्कार है, है ये किन्हें दिया जाता है? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी व्यक्तियों और संस्थाओं को गांधी शांति पुरस्कार दिया जाता है। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो जो प्रधानमंत्री का निवास है वो किस मार्ग पर स्थित है?
आंसर करिए आप सभी, जो प्रधानमंत्री का निवास है वो किस मार्ग पर स्थित है? देखो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, सेवन लोक कल्याण मार्ग पर स्थित है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की। देखो फिर से ये क्वेश्चन आ गया, होमी भाभा जो पुरस्कार है वो किस क्षेत्र में विशेष योगदान के लिए दिया जाता है? होमी भाभा जो पुरस्कार है वो किस क्षेत्र के योगदान के लिए दिया जाता है? आंसर करें आप सभी। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, नाभिकीय ऊर्जा के क्षेत्र में ये पुरस्कार दिया जाता है। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ये रहा, जो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? जो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार वो किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? आंसर करिए आप सभी। देखो दोस्तों ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन हैं ये सभी। अगर आपको याद नहीं होते तो आप अपनी नोटबुक में इन क्वेश्चनों को नोट कर लें। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, सूचना एवं प्रसारण जो मंत्रालय है उसके द्वारा राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दिए जाते हैं। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो जो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार फिल्मों के क्षेत्र में दिए जाने वाले भारत के सबसे जो प्रतिष्ठित पुरस्कार हैं, जो वर्ष उन्नीस सौ चौवन से दिए जा रहे हैं, इसे सूचना एवं जो प्रसारण मंत्रालय द्वारा दिया जाता है। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो ये क्वेश्चन है जो योनेक्स कप किस खेल से संबंधित है। काफ़ी स्टूडेंट हैं उन्होंने तो क्वेश्चन ही आज सुना है। जो योनेक्स कप है उसका संबंध किस खेल से है? कमेंट करके बताओ कौन-कौन स्टूडेंट हैं वो जिन्होंने आज ही ये क्वेश्चन सुना है। देखो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, बैडमिंटन से। अब आपको आज का जो होमवर्क है वो है जो पाँच बैडमिंटन के खिलाड़ियों के नाम आपको कमेंट करके बताना है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ये रहा, देखो क्वेश्चन अच्छा है, जो इंटरनेशनल प्रीमियर टेनिस लीग के संस्थापक कौन है? आप आंसर करें। जो इंटरनेशनल प्रीमियर टेनिस लीग के संस्थापक कौन है? देखो काफ़ी स्टूडेंट आंसर कर रहे हैं। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी महेश भूपति। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। जो मिस यूनिवर्सल खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? आंसर करिए आप सभी। जो फर्स्ट मिस यूनिवर्सल बनने वाली भारतीय महिला कौन है? देखो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी सुष्मिता सेन। दोस्तों आपको कमेंट करके ये भी बताना है कि फर्स्ट जो मिस वर्ल्ड बनने वाली भारतीय महिला कौन है। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो क्वेश्चन ये है, जो लाल बजरी का बादशाह किसे कहा जाता है? आंसर करिए आप सभी, अगर किसी को पता हो तो। लाल बजरी का जो बादशाह है वो किसे कहा जाता है? देखो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए राफेल नडाल को कहते हैं। अब देखो राफेल नडाल के बारे में जानते हैं। राफेल नडाल का जो जन्म हुआ वो 3 जून 1986 को स्पेन के मानाकोर में हुआ था। नडाल को लाल बजरी का बादशाह कहा जाता है। उन्होंने रिकॉर्ड 9 बार फ्रेंच ओपन खिताब भी जीता है। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ये रहा। क्वेश्चन अच्छा है, जो भारत में वायुसेना दिवस है वो कब मनाया जाता है? आंसर करें आप सभी, जो भारत में वायुसेना दिवस है वो कब मनाया जाता है? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी 8 अक्टूबर को। देखो भारत में जो वायुसेना दिवस है वो 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। भारतीय जो वायुसेना की स्थापना 8 अक्टूबर 1932 को की गई। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ये आंसर करके बताइए, जो फेमा का है पूर्ण रूप क्या है? जो फेमा है उसका पूर्ण रूप क्या है? आंसर करें आप सभी दोस्त। देखो इसका जो राइट आंसर है वो है option B, option C, sorry दोस्तों, option C foreign exchange management act, option C इसका राइट आंसर है। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ।
देखो क्वेश्चन ये रहा, जो कंप्यूटर चिप है उसका दूसरा नाम क्या है? कंप्यूटर चिप का दूसरा नाम क्या है? आंसर करें। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए माइक्रोचिप। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। जो माच है वो किस राज्य का लोक नृत्य है? बताना आपको कमेंट करके आंसर जल्दी से। जो माच है वो किस राज्य का लोक नृत्य है? आंसर करें सभी। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी मध्य प्रदेश का। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सितार के साथ संबंधित नहीं है? आंसर करिए आप सभी। निम्नलिखित में से कौन सितार के साथ संबंधित नहीं है? देखो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी उस्ताद अलाउद्दीन खान। ये सितार से संबंधित नहीं है। अमीर खुसरो सितार वादक हैं, रविशंकर सितार वादक हैं और लियाकत जो अली है ये भी सितार वादक हैं। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। जो भारतीय रिजर्व बैंक के पहले गवर्नर कौन थे? आंसर करें आप सभी। जो भारतीय जो रिजर्व गवर्नर है, जो भारतीय रिजर्व बैंक के जो पहले गवर्नर कौन है? आरबीआई के फर्स्ट गवर्नर कौन है? ये है sir Osborne Smith. Option A इसका राइट आंसर है। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो जो भारतीय नाभिकीय जो विद्युत निगम लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ है? आप आंसर करें। भिवनी का जो मुख्यालय है वो कहाँ स्थित है? जो भारतीय नाभिकीय विद्युत निगम लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ है? आंसर करें। इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी चेन्नई के अंदर। आप चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। फ्री स्टाइल शब्द किस खेल से जुड़ा हुआ है? आंसर करिए आप सभी। जो फ्री स्टाइल शब्द है वो किस खेल से जुड़ा हुआ है? देखो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी तैराकी से। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो क्वेश्चन ये रहा, द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर पुस्तक के लेखक कौन है? आंसर करिए आप सभी।
देखो इसका जो राइट आंसर आएगा वो आएगा option B, Sanjay Baru the accidental prime minister पुस्तक के लेखक हैं। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ये रहा। देखो सूरज ताल झील कहाँ स्थित है? देखो काफ़ी स्टूडेंट इस क्वेश्चन का आंसर मुझे पता है गलत करेंगे और वो ही हो रहा है। देखो काफ़ी स्टूडेंट गलत कर रहे हैं आंसर। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। देखो सभी जो ताल लगी हुई झील है वो उत्तराखंड में नहीं होती। इसमें एक है सूरज ताल जो झील है ये हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले के अंदर स्थित है। देखो ये रही सूरज ताल झील, जहाँ होती है वहाँ भगवान सूर्य की पूजा होती है। हिमाचल प्रदेश में बहुत सी मानव निर्मित और प्राकृतिक झीलें स्थित हैं। इसका जो दृश्य बहुत बहुत ही अद्भुत और आकर्षक है। हिमाचल प्रदेश को देवभूमि के नाम से भी जाना जाता है। यही हिमाचल प्रदेश के जो लाहौल स्पीति में स्थित है सूरजताल झील। देखो हिमाचल प्रदेश को किस नाम से जाना जाता है दोस्तों, ये नोट कर लेना आप, इसे देवभूमि के नाम से जाना जाता है। और इसमें जो आपको बताना है मानव निर्मित जो कृत्रिम झील है वो कौन सी है, कमेंट करके आपको आंसर बताना है। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो क्वेश्चन बहुत इजी है, ये तो सभी को पता होगा। विख्यात जो बोरोबुदुर बुद्ध मंदिर कहाँ स्थित है? देखो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, इंडोनेशिया। इंडोनेशिया की जो राजधानी है वो है जकार्ता। दोस्तों आपको कमेंट करके ये भी बताना है जकार्ता में किस संगठन का मुख्यालय है। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत में जो प्रथम स्टॉक एक्सचेंज किस वर्ष में स्थापित हुआ? आंसर करिए आप सभी। भारत में जो प्रथम स्टॉक एक्सचेंज है वो किस वर्ष स्थापित हुआ? देखो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, 1875 में। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो जो मुंबई स्टॉक एक्सचेंज भारत और एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है। इसकी स्थापना 1875 में हुई। इस एक्सचेंज की जो बहुत 717 शहरों तक है। मुंबई स्टॉक एक्सचेंज भारतीय शेयर बाजार के दो प्रमुख स्टॉक एक्सचेंजों में से एक है। देखो दोस्तों आपको बताना है जो सिग्मो है वो क्या है, सिग्मो क्या है?
सभी आंसर करें अगर पता हो तो, अगर जिसको नहीं पता तो स्किप लिख दो, पर आप तुक्का मत लगाओ। अगर तुक्का लगाओगे तो एग्ज़ाम में ये तुक्का लगाने की बात आपसे, मतलब जो बोलते हैं लत, तुक्का लगाने की जो लत होती है वो छूटती नहीं है। आप अभी से स्किप करना छोड़ दो अगर नहीं पता हो, और अपनी नोटबुक ले, नोटबुक में नोट करते रहना जो क्वेश्चन आपको पता नहीं हो, और उसका रिवीजन करते रहना। मतलब स-, एक हफ्ते में एक बार जो आपने पढ़ रखा उसका पूरे का रिवीजन करो। देखो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, गोवा का जो वसंत ऋतु का महोत्सव है उसे ही सिग्मो कहा जाता है। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो जो क्वेश्चन है वो है जो बंधुआ मजदूरी अधिनियम कब लागू किया गया। आपको बताना है जो बंधुआ मजदूरी अधिनियम है वो कब लागू किया गया, या बंधुआ जो मजदूरी अधिनियम कब लागू किया गया। आप आंसर करें सभी। देखो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी उन्नीस सौ छिहत्तर में। उन्नीस सौ छिहत्तर में बंधुआ मजदूरी अधिनियम को लागू किया गया। क्वेश्चन ये रहा, जो भारतीय रिजर्व बैंक का जो राष्ट्रीयकरण है वो कब हुआ। आपको बताना है कि जो आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ। इसका जो राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ उनचास में। एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास में भारतीय जो रिजर्व बैंक है उसका राष्ट्रीयकरण हुआ। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। एशियाई खेलों का आरंभ किस वर्ष में हुआ था? आंसर करें। एशियाई खेलों का आरंभ किस वर्ष में हुआ? देखो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए उन्नीस सौ इक्यावन में एशियाई खेलों का आरंभ हुआ। जो उन्नीस सौ इक्यावन के जो एशियाई खेल है वो नई दिल्ली के अंदर हुए। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो जो मधुबनी कला है इसके बारे में बताना आपको, मधुबनी जो कला है वो क्या है। आंसर करिए आप सभी दोस्त। देखो जो मधुबनी कला है वो है बिहार में प्रचलित एक लोक कला है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो जो पहला दादा साहेब फाल्के पुरस्कार है वो किसे दिया गया? आंसर करें आप सभी।
इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, देविका रानी रोरी को पहला दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया गया। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो ये है इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आंसर करिए आप सभी, इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? देखो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, लियोन में इंटरपोल का मुख्यालय है। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो जो ये है अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन, जिसे आमतौर पर इंटरपोल के नाम से भी जाना जाता है, यह एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो दुनिया भर में पुलिस सहयोग और अपराध नियंत्रण की सुविधा प्रदान करता है। इसका मुख्यालय लियोन फ्रांस में स्थित है। इसके दुनिया भर में सात क्षेत्रीय ब्यूरो हैं और सभी एक सौ चौरानवे देशों में से जो इसके सदस्य हैं वो एक राष्ट्रीय केंद्रीय ब्यूरो हैं, जो इस दुनिया का सबसे बड़ा पुलिस है ये। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। जो क्रिकेट पिच की है वो लंबाई क्या होती है? आप कमेंट करके आंसर करें, क्रिकेट पिच की लंबाई क्या होती है? देखो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, बीस पॉइंट जीरो दो मीटर क्रिकेट पिच की लंबाई होती है। अब बात करते हैं क्रिकेट के बारे में। देखो क्रिकेट पिच, क्रिकेट के नियम सात के मुताबिक क्रिकेट पिच को लेकर कुछ खास नियम बनाए गए हैं, जिसके अंतर्गत पिच की लंबाई बाईस गज या बीस पॉइंट जीरो दो मीटर और चौड़ाई दस फीट यानी तीन मीटर होती है। पिच को बनाने व चुनने का काम मैदान के अधिकारी, अधिकारियों का होता है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ये रहा, मानव विकास सूचकांक प्रतिवर्ष किस संस्था द्वारा जारी किया जाता है? आंसर करें आप सभी। देखो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, यूएनडीपी द्वारा मानव विकास सूचकांक प्रतिवर्ष जारी किया जाता है। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। डायो चेंग एंडिंग एयरपोर्ट कहाँ स्थित है? आंसर करें आप सभी। डाओ चेंग एंडिंग एयरपोर्ट कहाँ स्थित है? देखो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, तिब्बत के अंदर स्थित है। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। माउंट एवरेस्ट दो बार फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? जो माउंट एवरेस्ट दो बार फतेह करने वाली पहली महिला कौन है, ये पूछ रखा है। जो पहली भारतीय महिला वो कौन है? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, संतोष यादव। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ।
चंडीगढ़ के जो रॉक गार्डन का विकास किसने किया था? मतलब चंडीगढ़ का जो रॉक गार्डन है उसकी स्थापना किसने की, या चंडीगढ़ के जो रॉक गार्डन है वो किसने बनवाया? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, नेकचंद ने चंडीगढ़ के रॉक गार्डन का विकास किया। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो जो रॉक गार्डन है वो चंडीगढ़ के अंदर स्थित है। अब क्वेश्चन ये रहा, जर्मन साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? आप आंसर करें। इसका जो राइट आंसर है वो है option A, count Bismarck. German जो साम्राज्य की स्थापना की थी इसने। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है। गरीबों की जो कथकली है वो किस नृत्य को कहा जाता है? आप नोट कर सकते हो इस क्वेश्चन को। गरीबों की जो कथकली वो किस नृत्य को कहा जाता है? आंसर करें आप। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, ओटन तुल्लन को गरीबों की कथकली कहा जाता है और ये केरल के अंदर बनाया जाता है। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो टेनिस में जो हार्ड कोर्ट है वो कोर्ट होता है जिसकी सतह खालिस्तान से बनी होती है। आंसर करिए आप सभी। देखो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, कंक्रीट की बनी होती है। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो क्वेश्चन ये है, जो एशियाई खेलों का आयोजन करने का सुझाव पहले खालिस्तान में किया गया था। मतलब जो एशियाई खेलों का आयोजन करने का सुझाव सबसे पहली बार कब किया गया? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, उन्नीस सौ सैंतालीस में एशियाई खेल सम्मेलन में नई दिल्ली में ये किया गया था। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो क्वेश्चन ये रहा, सामरिक शस्त्र न्यूनीकरण संधि किसके बीच की संधि है? आंसर करिए आप सभी दोस्त। जो सामरिक शस्त्र न्यूनीकरण संधि वो किसके बीच की संधि है? देखो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, यूएसए और रूस के बीच की ये संधि है। अब चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो क्वेश्चन ये रहा, तीसरी पीढ़ी की उस एंटी टैंक मिसाइल का नाम क्या है जिसका राजस्थान में डीआरडीओ द्वारा सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था? सभी आंसर करें।
देखो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी नाग। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो क्वेश्चन अच्छा है और शायद सुना भी आपने, काफ़ी स्टूडेंटों ने पहली बार है। जो दराज दिलाराम सड़क कहाँ स्थित है? आंसर करें। दराज जो दिलाराम सड़क है वो कहाँ स्थित है? देखो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी अफगानिस्तान में। देखो जो दराज दिलाराम सड़क अफगानिस्तान में स्थित है, इसे सड़क संगठन द्वारा बनाया गया। इसे अफगानिस्तान के यातायात और व्यापार में वृद्धि हुई है। जो ये सड़क बनाने के बाद में अफगानिस्तान का जो यातायात और व्यापार दोनों में वृद्धि हुई है। अगर दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू दोस्तों।